करनाल के घरोणडा में धोल बजाने को लेकर कहा सुनी होने पर एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई शिवकुमार है बताया जा रहा है कि होली पर एक समुदाइ के लोग ढोल बजा रही थी इस दोरान दूसरे समुदाइ के लोगों के साथ उनकी कुछ का सुनी हो गई उसके बाद लगबग एक घंटे बाद एक पक्ष के लोग लाठी डिंडे लेकर वापस आए और शीवकुमार पर ताबर तोड़ हमला कर दिया जिसमें शीवकुमार बुरी तरह से घायल हो गया घायल शीवकुमार को इलाज के लिए एक होस्पिटल मिलाया गया जहां उ पुलिस प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं कि दोशियों को जल से जल गिरफतार किया जाएं यहां हम आपको बता दे कि होली के अफसर पर शीवकुमार दिल्ली से अपने किसी रिष्टेदार के यहां घरुंडा में आया हुआ था इस दौरान दो गुटों के जगड़े म इसकी इलाज के दौरान मृति हो गई फिलाल पुलिस के द्वारा मृत का पोस्ट माचम कराकर शव परिजिनों को सोब दिया गया है हथिया तो कल होली का दिन थी और जो लोकल थे जो बाल में गी विरादरी से भोल डहाये थे और ढोल बजाने करदे को जो है न आपस में जगड़े तू तु में हो गया बई यहां तू ढोल मत बजाओ तो पैसे ले और आगे जाओ उन्हाने में भजाओ आन जीत पर आड़ जिसके वज़े से आपस में जगड़ हो गया इनका आपस में जगड़ा होने के बाद जो जगड़ा करने वाले थे दो गुट वो तो चले गए वहां से और यह जो सीव कुमार है यह जो घर इसका भाई दिली से मिले आया था इससे यह घर में बैठा था पर अचानक नहीं स्पिटल में लाए इनको तो रात ओप्रेशन किये थे लेकिन सुबह में जबाब दे दिये कि भाई इसका हालत सिरियस है इसको देख लो तो बताओ जहां रेफर करो को वहां ले जाओगा इसको डॉक्स बोले कोई जुड़त नहीं है तुम घर ले जाओ फिर आदे घंटे उसका मैं चाट्चाओ यह समय पूलिस में रिपोर्ट बाइब किया और पुलिस वाल है पर जो पुलिस करम चारे हैं वो अपना काम कर रहे है और जो कानूनी करवाईयय हो गी आगे उसमान को यहिंद बाद कि नेयाई कि मांगिकरेंगा ना जो हरिआना पुलिस है जो सब्सक्राइब करें दिन में जगडा हो गया था एक जगती है सेव कुमार उसके सिर्म चौट लगी थी इलाज के दुरान उसकी दूवा उस्पीटल में डेथ होती है यह कि जगा बट्टा कहा पर है कि नहीं बट्टा लोनी रोंडा तो गिरफतारी कोई हुई अभी गिरफतारी नहीं अभी तो करवाई चल देखें आज क्या करवई कि जगा तो केस रजिस्टर करके और 174 की कारवाई करके इसका पोस्ट मार्टम करवा रहें केतनी उमर्ती सेर्टी मुर्ती की उमर्ती की उमर्ती नियर अबाउट 40 यूर्स तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुक करें कर दो कर दो